जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 20 अगस्त 2022 है। दैनिक जागरण को कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे दैनिक जागरण को यूपीएससी के लिए पढ़ें, कैसे दैनिक जागरण को बीपीएससी के लिए पढ़ें, कैसे दैनिक जागरण को यूपीपीसीएस के लिए पढ़ें, कैसे दैनिक जागरण को किसी भी one day exam के लिए पढ़ें, कैसे दैनिक जागरण को Prelims के लिए पढ़ें, Mains के लिए पढ़ें या Interview के लिए पढ़ें, इसी होल पर्सपेक्टिव पे मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें। दोस्तों मेरे पास समय काफ़ी कम है, आ, पिछले दो वर्ष से यहाँ पे मैं न्यूज़ एनालिसिस कर रहा हूँ, लेकिन आगामी कुछ महीने के बाद मैं बिजी हो जाऊँगा, तो निश्चित तौर पे मेरे पास समय कम होगा। मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग ये खुद सीखें कि दैनिक जागरण को कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे दैनिक जागरण को पढ़ें, क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, ये खुद आप सीखें। मेरे अगर लेक्चर आप पिछले कुछ दिनों से सुन रहे हैं या कुछ महीनों से सुन रहे हैं तो निश्चित तौर पे आपकी एक अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई होगी कि दैनिक जागरण को कैसे पढ़ें। लेकिन नए नए मुझसे जुड़े हुए हैं तो ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। डिटेल से एनालिसिस करेंगे कि हमें दैनिक जागरण को कैसे पढ़ना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि दैनिक जागरण को अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग आप पढ़ें। सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना आपको चाहिए। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी statepcs की तैयारी कर रहे हैं, आपका एक पर्टिकुलर Mains का सिलेबस है और उसी Mains के सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको दैनिक जागरण को पढ़ना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कोरिलेशन इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी का अगर आप पेपर देखिएगा, Mains का पेपर का एनालिसिस मैंने यहाँ पे किया था, तो आप देखेंगे कि कई सारे वो टॉपिक जो जीएस पेपर थ्री का पार्ट होता है, इकोनॉमिक्स का पार्ट होता है, जीएस पेपर वन में पूछा गया। जैसे crypto currency, crypto currency GS paper three का पार्ट है, उसे जीएस पेपर वन में पूछा गया। तो कोरिलेशन अधिक इंपॉर्टेंट है। कैसे मान लीजिए किसी न्यूज़ को हम लोग जीएस पेपर वन के साथ कोरिलेट करें, कैसे किसी न्यूज़ को पॉलिटिक्स के साथ कोरिलेट करें, कैसे किसी न्यूज़ को इकोनॉमिक्स के साथ कोरिलेट करें, साइंस एंड टेक के साथ कोरिलेट करें, एनवायरनमेंट के साथ कोरिलेट करें, ये इंपॉर्टेंट है। और इसी पॉइंट पे मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा। मेरा जो यहाँ पे डिस्कशन होता है वो बेस्ड होता है यूपीएससी को फोकस करके मैं डिस्कस करता हूँ, ताकि यूपीएससी पर्सपेक्टिव से मैं डिस्कस करूँ। अगर मैं यूपीएससी पर्सपेक्टिव से डिस्कस करूँगा, और यूपीएससी भी मैंने कई बार दिया है, तो अपने अनुभव के आधार पे मैं कोशिश करता हूँ यूपीएससी पर्सपेक्टिव से मैं डिस्कस करूँ, ताकि statepcs को भी फायदा हो सके, बीपीएससी की जो तैयारी करते हैं, उत्तर प्रदेश पीसीएस की जो तैयारी करते हैं, उन लोगों को भी विशेष रूप से लाभ मिल सके। अब देखिए यहाँ पे सीबीआई के बारे में है कि सीबीआई ने छापा मारा है मनीष सिसोदिया जी के घर पे। इम्पॉर्टेंट ये नहीं है कि सीबीआई ने छापा मारा, Prelims पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि सीबीआई क्या है, सीबीआई कैसे काम करती है, सीबीआई कैसे एक्शन लेती है, सीबीआई किस मंत्रालय के अधीन आता है, सीबीआई में रिफॉर्म्स की लगातार मांग की जा रही है, उसको लेकर के भी कई बार चर्चा होती है। सीबीआई को लेकर के माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने सीबीआई को केंद्र सरकार के तोता कहा था एक जजमेंट के दौरान, तो वो भी इम्पोर्टेंट है। तो सीबीआई अपने आप में कई सारे पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। ये सब जो संस्था है, चाहे सीबीआई हो, ईडी हो, एनआईए हो, इसको लेकर के मैं सेपरेट वीडियो की एक सीरीज बना रहा हूँ, जहाँ पे ऑलरेडी मैंने एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट पे चर्चा किया है। सीबीआई पे मैं अलग से चर्चा कर दूंगा। मेंस की अगर मैं बात करूं, यूपीएससी मेंस 2021 का पेपर आप लोग देखिएगा, उस मेंस में भी सीबीआई को लेकर के क्वेश्चन पूछा है और उस मेंस में सीबीआई को लेकर के स्व मोटो पे क्वेश्चन पूछा था, जिसे हिंदी में कहते हैं आम सहमति। अब आम सहमति क्या होता है, ये टॉपिक अपने आप में इंपॉर्टेंट है और इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक था कि यूपीएससी मेंस में 2021 का मेंस का पेपर देखिएगा यूपीएससी का, उसमें आम सहमति पे क्वेश्चन पूछा गया था और आम सहमति को संघवाद से जोड़ के क्वेश्चन पूछा गया था। तो अगर मान लीजिए पेपर में आज के इस न्यूज़ में अगर सीबीआई के बारे में चर्चा है तो सीबीआई के बारे में डिटेल से आप लोग पढ़ लीजिए। ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है कि सीबीआई ने कहाँ छापा मारा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा। लेकिन सीबीआई के बारे में जो बेसिक पॉइंट होता है उससे पीटी में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जाता है और कुछ हद तक Interview में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, राइट। तो सीबीआई पे मैं अलग से वीडियो बना करके डिटेल से चर्चा कर दूंगा। भारतीय वायु सैनिक युद्धाभ्यास में भाग लेने ऑस्ट्रेलिया पहुंचा और ऑस्ट्रेलिया का एक एक्सरसाइज है जो प्रत्येक दो वर्ष पे होता है। पिछले बार 2020 में ये आयोजित हुआ था, अभी 2022 में हो रहा है। Prelims पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ देगा कि पिच ब्लैंक एक्सरसाइज 2022 किस देश में आयोजित हो रहा है, तो इसका आयोजन बेसिकली ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है। 16 देश उसमें भाग ले रहे हैं, जिसमें Quad के चारों देश भाग ले रहे हैं और भारत भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, पिच ब्लैंक 2022 कहाँ पे आयोजित होगा, ऑस्ट्रेलिया में होगा। और आप देखिएगा एक महीने के बाद जो मैगजीन आएगी उस मैगजीन में पिच ब्लैंक 2022 एक्सरसाइज के बारे में निश्चित तौर पे दिया रहेगा। तो जो मंथली मैगजीन आप पढ़ते हैं वो बेसिकली पेपर से ही जनरेट होता है, इसलिए पेपर इंपॉर्टेंट है।
सरकार नहीं देश बनाने में है कड़ी मेहनत, पीएम मोदी ने विपक्ष पे तंज कसा। अब पीएम मोदी विपक्ष पे तंज कसे, उससे आपको लेना देना नहीं है, वो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, विपक्ष का रिलीवेंस क्या होता है, विपक्ष की महत्व महत्ता क्या होती है लोकतंत्र में? विपक्ष, एक मजबूत विपक्ष के बिना लोकतंत्र अधूरा है, ये मेंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेकिन मुझे जो यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करना है, पीएम मोदी ने बेसिकली यहाँ पे हर घर हर घर जल कार्यक्रम की शुरुआत किया, ऑनलाइन इसकी शुरुआत किया गया और हर घर जल कार्यक्रम जो है बेसिकली गोवा में शुरू किया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है, एक पॉइंट तो ये इंपॉर्टेंट है कि हर घर जल उत्सव की शुरुआत कहाँ पे हुआ है, गोवा में हुआ, पीटी में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। दूसरा ये इंपॉर्टेंट है कि गोवा देश का पहला राज्य बना है जो 100% स्वच्छ जल आपूर्ति करता है। नल से जल आपूर्ति करने में 100% घरों को नल से जल आपूर्ति करने वाला देश का पहला राज्य गोवा बना है और देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश दमन द्वीप और दादर नगर हवेली बना है। ये पॉइंट अपने आप में पीटी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अब देखिए मेंस और Interview पर्सपेक्टिव से क्या इंपॉर्टेंट है, तो मेंस और Interview पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वाटर क्राइसिस। वाटर क्राइसिस जो है जल संकट, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है पिछले कुछ वर्षों में। 2018 से मैं देख रहा हूं, 2018 से लेकर के अभी तक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है जल संकट। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि हमारे देश की जो एक सबसे महत्वपूर्ण सिटी है उसका नाम है चेन्नई। देश की one of the best city आप कह सकते हैं, देश की एक बड़ी सिटी में से चेन्नई का नाम आता है। और उस चेन्नई में जो 2019 में इस तरह की क्राइसिस आया था, चेन्नई में जल संकट इस तरह का कंडीशन आया था कि हमें रेल के माध्यम से, जिस रेल के माध्यम से पेट्रोल भेजा जाता है एक जगह से दूसरी जगह, उसी रेल के माध्यम से हमने चेन्नई के लोगों को पानी पहुंचाया था। अब सोच कर देखिए, तो वाटर क्राइसिस चेन्नई में इस तरह से हुई कि वहाँ पे हमें रेल के माध्यम से पानी पहुंचाना पड़ा। और वह चेन्नई जहाँ पे हज़ारों आईटी कंपनी है, हज़ारों लाखों एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, बिहार के यूपी के कई सारे इंजीनियर वहाँ पे काम करते हैं, वहाँ पे इस तरह की संकट देखी गई है। इस तरह से अगर आप देखिएगा शिमला जो पर्यटन के लिए काफ़ी मशहूर है, तो शिमला में भी इस तरह से जल संकट की समस्या देखी गई कि शिमला के स्थानीय लोगों ने पर्यटक से अनुरोध किया कि वे शिमला घूमने के लिए न आए, क्योंकि शिमला के स्थानीय लोगों को ही पानी नहीं मिल रहा था, तो वो पर्यटक को कैसे देते हैं। तो इस तरह की क्राइसिस अभी देश में क्रिएट होना शुरू हो गई है। आप देखेंगे कि जल संकट को लेकर के क्राइसिस और बढ़ता जाएगा। आखिर इसके मूल में रीजन क्या है? इसके मूल में रीजन ये है कि जो खारे, जो स्वच्छ जल होता है या ताज़े पानी का जो जल होता है, जो पीने वाला पानी हम बोलते हैं, उसका सोर्सेस, उसका स्रोत विश्व का सिर्फ चार परसेंट पानी इंडिया के पास है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये डाटा अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग कहीं कोट कर सकते हैं। और आज मैं डिटेल से एनालिसिस कर रहा हूँ पेपर को, ताकि आप समझें कि पेपर को कैसे पढ़ा जाता है, किसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो उसके बैकग्राउंड में क्या चीज़ें हैं और उस बैकग्राउंड को हमें कैसे पढ़ना है। यानी अगर इस न्यूज़ को पढ़ रहे हैं तो जल संकट के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो भारत में विश्व का लगभग 18 परसेंट जनसंख्या रहता है और भारत में विश्व का लगभग चार परसेंट पानी है, स्वच्छ जल है। तो विश्व की 18 परसेंट जनसंख्याओं का भरण पोषण महज विश्व की 4 परसेंट पानी से हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि वाटर क्राइसिस क्रिएट होगा। विश्व का सिर्फ चार परसेंट पानी हमारे पास है और विश्व का 18 परसेंट जनसंख्या भारत के पास है, तो निश्चित तौर पे जल संकट क्रिएट होगा। इसके अलावा अगर आप देखिएगा कि नीति आयोग ने 2018 में कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स जारी किया था, एक रिपोर्ट जारी किया था, कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट में कहा गया था कि 2020 तक भारत के 21 शहरों के ग्राउंड वाटर जीरो हो जाएंगे, भूजल स्तर जीरो हो जाएंगे, इस रिपोर्ट में कहा गया था। और 100 मिलियन से अधिक लोग प्रभावित होंगे, 10 करोड़ से अधिक लोग प्रभावित होंगे। ये रिपोर्ट 2018 में आई थी और इस रिपोर्ट का आज हम लोग असर देखते हैं कि किस तरह से वाटर क्राइसिस की कंडीशन क्रिएट हुई है। यद्यपि इसका समाधान किया गया था, वो मैं चर्चा करूंगा बाद में। साथ ही साथ इस रिपोर्ट में कहा गया है कि वर्ष 2030 तक भारत में जल की मांग उसकी पूर्ति की दोगुनी हो जाएगी। 2030 में जितना जल हमारे पास होगा उसका दुगुना मांग क्रिएट हो जाएगा। एक और डाटा की मैं चर्चा करूं, 1994 में पानी की उपलब्धता प्रति व्यक्ति 6000 घन मीटर थी, 2000 में ये 2300 घन मीटर रह गई है और 2025 तक इसे घट के 1600 घन मीटर रहने का अनुमान है। आंकड़े ये दिखाते हैं कि भारत में शहरी क्षेत्रों में 9.7 करोड़ लोग यानी 970 लाख लोगों के पास पीने का साफ पानी नहीं है। भारत में तकरीबन 70 प्रतिशत जल प्रदूषित है, जिसके वजह से जल गुणवत्ता सूचकांक 2019 में जारी हुआ था और इस रैंकिंग में विश्व स्तर की ये रैंकिंग थी, 2019 का रिपोर्ट है जल गुणवत्ता सूचकांक 2021, उसमें 122 देशों में इंडिया को 120वां स्थान मिला था, क्योंकि भारत में 70 परसेंट पानी जो है वो प्रदूषित पानी है, पीने लायक पानी नहीं है। तो ये भारत की खराब स्थिति को दिखाता है।
इसके अलावा एक रिपोर्ट आया था नीति आयोग की एट द रेट 75 कार्य नीति और जल प्रबंधन, इस रिपोर्ट आया था और इस रिपोर्ट में कहा गया था कि 2022-23 तक भारत की जल संसाधन प्रबंधन नीति में जीवन, कृषि, आर्थिक विकास, पारिस्थितिकीय पर्यावरण के लिए पानी की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करने हेतु जल सुरक्षा की सुविधा होनी चाहिए। नागरिकों और पशुओं के लिए स्वच्छ हेतु पर्याप्त और सुरक्षित पेयजल प्रदान करना होगा। तो ये सारी की सारी बातें कही गई थी, नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी एट द रेट 75। इसी तरह से इसी तरह का कुछ जल संकट को लेकर के इसी तरह की कुछ डाटा केंद्रीय भूजल बोर्ड की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि देश में किस तरह से जल की खराब स्थिति है, ये इस रिपोर्ट में दर्शाया गया। मैं बहुत डिटेल से इस रिपोर्ट पे नहीं जा रहा हूँ। अब देखिए जल प्रबंधन प्रणाली कैसे सुनिश्चित हो, जल प्रबंधन कैसे हम मजबूत कर सकते हैं, इस पे मैं कुछ पॉइंट पे चर्चा करूंगा। और उसके बाद सरकार ने क्या-क्या प्रयास किए हैं, सरकार ने क्या-क्या इनिशिएटिव लिया है, सरकार का जो इनिशिएटिव है, ये जो न्यूज़ है उसी इनिशिएटिव का एक पार्ट है। तो पहले मैं ये डिस्कस करूंगा कि जल प्रबंधन कैसे स्ट्रांग हो, जल प्रबंधन को कैसे हम मजबूत कर सकते हैं, और उसके बाद डिस्कस करूंगा कि सरकार ने जल प्रबंधन को लेकर के क्या-क्या कार्य किया। तो सबसे पहले अवशिष्ट जल प्रबंधन प्रणाली। अवशिष्ट जल प्रबंधन प्रणाली क्या होता है कि जैसे हम लोग मान लीजिए नहाते हैं तो उसमें कई सारा पानी जो हमारा वेस्ट होता है, उस पानी को कैसे हम रिसाइकल करके उसको फिर से रीयूज करने के लायक बना सकें। तो रिसाइकल करके अवशिष्ट पानी को रिसाइकल करके रीयूज कैसे किया जाए, रिसाइकल कैसे किया जाए, इस पे फोकस करने की नीति को अवशिष्ट जल प्रबंधन प्रणाली कहते हैं। अगर आप नितिन गडकरी जी का सुनिएगा तो वो लगातार इस पे बात करते हैं कि किस तरह से उन्होंने अवशिष्ट जल को रिसाइकल करके उसे इंडियन ऑयल वगैरह को बेच दिया। तो ये लगातार वो इस पे चर्चा करते हैं। सिंचाई प्रणालियां सूखा प्रभावित क्षेत्रों में फसलों के पोषण के लिए अच्छी गुणवत्ता वाली सिंचाई प्रणाली सुनिश्चित की जा सकती है। इसमें प्रणालियों में प्रबंधित किया जा सकता है ताकि पानी बर्बाद होने से बचा जा सके। अनावश्यक रूप से पानी की आपूर्ति को कम करने से बचने के लिए इसके पुनर्नवीकरण या वर्षा के जल का उपयोग किया जा सकता है। देखिए, खेती में सबसे अधिक पानी का नष्ट होता है या पानी का बर्बादी होता है, तो इसके लिए दो तीन काम किया जा सकता है। एक काम तो ये किया जा सकता है कि पर ड्रॉप मोर क्रॉप, प्रति बूंद अधिक फसल, पर ड्रॉप मोर क्रॉप जो सिंचाई प्रबंधन है वो इजराइल की टेक्नोलॉजी है। आप नेट पे सर्च कीजिएगा पर ड्रॉप मोर क्रॉप इजराइल तो आपको अच्छे से दिखेगा। तो पर ड्रॉप मोर क्रॉप के माध्यम से हम सिंचाई प्रबंधन करें ताकि जो फसल है उसको अधिक से अधिक सिंचाई उसको मिल सके, अधिक से अधिक पानी मिल सके और पानी की खपत कम हो, राइट। तो एक तो ये है।
दूसरा ये है कि जो सूखा प्रभावित क्षेत्र हैं वहाँ पे हम इस तरह से फसल उत्पन्न करें। आज हमारा टेक्नोलॉजी इतना डेवलप है, आईसीआर लगातार इस इस क्षेत्र पे कार्य कर रहा है कि सूखा प्रभावित क्षेत्र में उस तरह का फसल बनाया जाए, उस तरह के फसल को क्रिएट किया जाए, उस तरह के बीज को उत्पन्न किया जाए जो सूखा प्रभावित क्षेत्र में कम पानी पे अधिक पैदावार क्रिएट करें। हमारे वैज्ञानिक, कृषि वैज्ञानिक लगातार इसके लिए काम कर रहे हैं, तो ये काम हम कर सकते हैं। इसके अलावा प्राकृतिक जल निकायों की देखभाल हम कर सकते हैं। पचहत्तर, आज़ादी के पचहत्तरवीं वर्षगांठ जो चल रही है, तो पचहत्तर सरोवर का निर्माण करना है प्रत्येक जिला में, तो ये भी उसी का पार्ट है कि जितने भी हमारे पास प्राकृतिक जल निकाय जो ऑलरेडी पहले से जल निकाय हमारे पास है वो सूखना नहीं चाहिए। जो तालाब हमारे पास है वो तालाब सूखना नहीं चाहिए, नदी जो है नदी सूखना नहीं चाहिए, इसके लिए काम हो रहे हैं। इसलिए आप देखते होंगे कि कई सारे नदी को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया जा रहा है। एक एग्जाम्पल मैं दूंगा, सहरसा जिले के तिलावे नदी, बिहार के सहरसा जिले के तिलावे नदी को फिर से रिवाइव किया जा रहा है ताकि वो नदी फिर से बहना शुरू कर दे। जल संरक्षण, देश में जल संरक्षण पे बल देना होगा, चाहे कोई भी इकाई हो। अनावश्यक रूप से अगर वो पानी की बर्बादी कर रहा है तो उस पर रोक लगाना होगा, राइट। रेन वाटर हार्वेस्टिंग द्वारा जल संरक्षण किया जा सकता है, यानी पानी जो वर्षा की बूंदी गिरती है तो उस पानी का संचयन किया जा सकता है, उसको हम लोग संग्रह कर सकते हैं और उसका बाद में यूज कर सकते हैं। इसी को कहा जाता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। वर्षा के पानी का हम लोग प्रयोग कर सकते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग के द्वारा। इसके अलावा वर्षा जल को सतह पे संग्रहित करने के लिए टैंकों, तालाबों और चेक डैम आदि की व्यवस्था किया जा सकता है। यानी आपको अगर कुछ पूछा जाएगा कि जल संरक्षण के लिए आप क्या-क्या कीजिएगा, तो कुछ चीज़ों जो यहाँ पे मैंने चर्चा किया है उसको आप डिस्कस कर सकते हैं कि जल संरक्षण के लिए हम ये काम कर सकते हैं। अब देखिए सरकार के क्या-क्या प्रयास रहे हैं जल संरक्षण को लेकर के। सरकार ने क्या प्रयास किया? भारत सरकार ने जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय के साथ साथ पेयजल स्वच्छता मंत्रालय का विलय कर एक जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया। यानी जो जल को लेकर के कई सारे मंत्रालय थे, जल संसाधन मंत्रालय था, नदी विकास मंत्रालय था, गंगा संरक्षण मंत्रालय था, पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय था, इस सभी मंत्रालय को मर्ज करके जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया गया है 2019 में। जल शक्ति मंत्रालय ने अपनी पहली बैठक में 2024 तक देश में हर घर नल से जल पहुंचाने की महत्वाकांक्षी लक्ष्य को तय किया।
मुझे याद है कि 2019 के लाल किला के प्राचीर से भाषण देते वक्त पीएम मोदी ने ये घोषणा किया था कि 2024 तक प्रत्येक घर में नल से पानी हम पहुंचाएंगे। नल से जल जो महत्वाकांक्षी योजना है, इसकी शुरुआत 2019 में किया गया था जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। और इसी के तहत हम लोग देखते हैं कि कल पीएम मोदी ने हर घर जल कार्यक्रम की शुरुआत किया है, गोवा से इसका शुरुआत हुआ। तो पीटी में डायरेक्टली यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा गोवा देश का पहला राज्य बना और दमन द्वीप और दादर नगर हवेली देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है जो 100% जलापूर्ति नल के माध्यम से प्रत्येक घर में कर रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम ने के अंतर्गत सुरक्षित पानी हर समय और सभी परिस्थितियों में सुलभ होना चाहिए। इस योजना का उद्देश्य प्रत्येक व्यक्ति को 2022 तक 70 लीटर स्वच्छ जल प्रतिदिन प्रति व्यक्ति और उनके जो घरेलू परिसर है उसके 50 मीटर के दायरे में पहुंचाना। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है। इस योजना का नाम है राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम। इसमें प्रति व्यक्ति 70 लीटर पानी हम देंगे और जो उसका घर है उसके घर से 50 मीटर के अंदर ही उसे पानी मिल जाएगा इस कार्यक्रम के तहत। और ये कार्यक्रम भी काफ़ी तेज़ी से चल रहा है देश में। इसके अलावा आप देखिएगा 2018 में स्वजल कार्यक्रम के माध्यम से ग्रामीण इलाकों में पाइपलाइन से जल आपूर्ति बढ़ा करके देश के ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को सुरक्षित पानी की उपलब्ध सुलभ करवाई गई है। इस योजना में 28 राज्य और 117 जिले तक विस्तारित किया गया है, जिसमें राष्ट्रीय औसत के चौवालीस चौवालीस प्रतिशत की तुलना में केवल 25 प्रतिशत पाइप जलापूर्ति वाले आवास हैं। इसके अलावा भी आप देखिएगा कि कई जगह हमारे यहाँ पे जो पानी है उस पानी में आर्सेनिक है, फ्लोराइड है। इसके यानी पानी में जो ग्राउंड वाटर से पानी निकलता है उसमें फ्लोराइड की मात्रा होती है, आर्सेनिक की मात्रा होती है, यानी वो प्रदूषित पानी होता है। तो इस प्रदूषित पानी को रोकने का भी प्रयास सरकार लगातार कर रही है। इसके अलावा ग्राउंड वाटर जो जीरो हुआ है, नीति आयोग की जो रिपोर्ट मैंने चर्चा किया था कुछ देर पहले, कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट रिपोर्ट 2019, उस रिपोर्ट में कहा गया था कि देश में 21 महानगरों का ग्राउंड वाटर 2020 में शून्य हो जाएगा। तो उसी के बाद सरकार ने अटल भूजल योजना की सरकार ने शुरुआत किया था 25 दिसंबर 2019 को अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस पे इस योजना की शुरुआत किया था। इसके अलावा आप देखिएगा और इस योजना में जो है 6000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट होना था, जिसमें वर्ल्ड बैंक भारत सरकार की मदद कर रही थी। इस पॉइंट पे बीपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था।
इसके अलावा जल पुरस्कार 2020 की शुरुआत किया गया है, जिसमें उत्तर प्रदेश को पानी बचाने के लिए पहला स्थान दिया गया है। पूर्वी जोन में बिहार के पूर्वी चंपारण को पहला स्थान मिला है। अमृत काल में 75 सरोवर का निर्माण करना है और इस साथ ही साथ नदी जोड़ो परियोजना की सरकार शुरुआत किया। तो ये सारा कई सारा पर्सपेक्टिव है जो वाटर क्राइसिस से संबंधित है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पे। अच्छा, इसमें कुछ टॉपिक ऐसा है जिसपे सेपरेट रूप से मेंस के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे नदी जोड़ो परियोजना, बिहार में नदी जोड़ो परियोजना है, मध्य प्रदेश वगैरह केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना। तो कई सारा नदी जोड़ो परियोजना देश में चल रही है, उसका क्या लाभ है, उसका क्या हानि है, इस पर सेपरेट रूप से क्वेश्चन पूछा जाता है। बीपीएससी मेंस की मैं बात करूं तो बाढ़ बीपीएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बाढ़ के समाधान के लिए नदी जोड़ो परियोजना की शुरुआत किया गया है। ये टॉपिक अपने आप में सेपरेट रूप से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, ये जो न्यूज़ है, मुकदमा लंबा न चले इसलिए सुनिश्चित करना होगा ट्रायल कोर्ट का दायित्व, माननीय सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी कही है। और सर्वोच्च न्यायालय इस बात को लेकर के सशंकित है कि जितना ट्रायल लंबा चलता है, किसी केस का मान लीजिए ट्रायल चलने में पाँच साल लग जाता है, दस साल लग जाता है, तो ऐसे कंडीशन में जो गवाह होते हैं वो गवाह के जान पे खतरा बनी रहती है। गवाह सुरक्षा अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको लेकर के संदेह कई बार उत्पन्न किया गया। तो जब हम लोग बात करते हैं जुडिशियल रिफॉर्म्स की, यहाँ से जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो है जुडिशियल रिफॉर्म्स। आखिर जुडिशियल रिफॉर्म्स, न्यायिक सुधार के राह में क्या बाधा है और न्यायिक सुधार के राह में क्या बाधाएं हैं और साथ ही साथ उसका समाधान क्या-क्या अभी तक किया गया है। जैसे माननीय सर्वोच्च न्यायालय आरटीआई के दायरे में आ गया है तो उसको भी न्यायिक सुधार से आप लोग जोड़कर देख सकते हैं। मैं कुछ पॉइंट का यहाँ पर डिस्कस आपके साथ कर देता हूँ। दोस्तों, अगर ढंग से न्यूज़ एनालिसिस मैं करूँ या अगर प्रत्येक न्यूज़ पे चर्चा करूँ तो लगभग डेढ़ से दो घंटा लग सकता है मुझे डिस्कस करने में, मुझे डेढ़ से दो घंटा लगता है, लग सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो मैं पढ़ता हूँ, चूँकि आपको बताने से पहले मुझे हर एक न्यूज़ को डिटेल में पढ़ना पड़ता है, तो दो से तीन घंटा मुझे लग जाता है, लगभग, हाँ लगभग दो घंटा तो निश्चित तौर पे लग जाता है। तो इसलिए ये समय मुझे अब कम मिलेगा, निश्चित तौर पे मेरे लिए अब समय कम हो जाएगा न्यूज़ एनालिसिस को लेकर के। खैर, लौटते हैं हम लोग न्यूज़ पे। Indian sorry judicial reforms for economic development एक रिपोर्ट आया था, उसमें कहा गया था कि 25 उच्च न्यायालय में जज की स्वीकृति की संख्या 1080 है, जबकि 660 जज ही काम कर रहे हैं। हमारे देश में टोटल जो है 25 हाईकोर्ट है, उस 25 हाईकोर्ट में टोटल जो स्वीकृत जजों की संख्या है 1080 है, लेकिन जज जो वर्तमान में काम कर रहे हैं वो सिर्फ साठ सौ छः सौ साठ हैं। तो 660 जज काम कर रहे हैं, जजों की संख्या 1080 है।
सुप्रीम कोर्ट से लेकर के अधीनस्थ कोर्ट तक 4.83 करोड़ केस पेंडिंग है। आप सोच सकते हैं लगभग साढ़े चार करोड़ केस जो है, चाहे हाई कोर्ट हो, लोअर कोर्ट हो, सर्वोच्च न्यायालय हो, तीनों मिलाकर के इतना कोर्ट केस पेंडिंग है, जिसमें एक जुलाई 2022 तक बहत्तर हज़ार मामले माननीय सर्वोच्च न्यायालय में और उच्च न्यायालय में 1.60 करोड़ मामले लंबित हैं। तो ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट डाटा है। मैं सेपरेट वीडियो बना करके इस पर डिटेल से डिस्कस कर दूंगा, चूंकि समय की कमी है। जुडिशियल रिफॉर्म्स में अभी तक क्या-क्या किया गया वो मैं कुछ पॉइंट आपके साथ डिस्कस करता हूँ। एक तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय आरटीआई के दायरे में आ गया है, जो जुडिशियल रिफॉर्म्स का एक पार्ट है। दूसरा है कि ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन से न्याय व्यवस्था सुलभ हुई है। जस्टिस चंद्रचूड़ के अनुसार ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन जो व्यवस्था हुई है, इससे न्याय व्यवस्था सुलभ हुई है, ये भी जुडिशियल रिफॉर्म्स का पार्ट है। उच्च न्यायालय में 40% पद खाली हैं और सत्तावन लाख मुकदमों को निपटान के लिए सर्वोच्च न्यायालय आगे आया है। हमने ये भी देखा है। इसके लिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 224 ए के तहत सेवानिवृत्त न्यायाधीश की नियुक्ति किया है। अस्थायी न्यायाधीश की नियुक्ति होगी, ये विशेषकर पाँच वर्ष के लिए इनकी नियुक्ति किया जा रहा है। इसके अलावा माननीय सर्वोच्च न्यायालय में पारदर्शिता लाया गया है। अखिल भारतीय न्यायिक सेवा की मांग लगातार होती है, ये अपने आप में मेंस के लिए अलग से सेपरेट टॉपिक है। अनुच्छेद 312 के तहत अखिल भारतीय न्यायिक सेवा का गठन होना चाहिए। जिस तरह से अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवा का गठन है, उसी तरह से अखिल भारतीय न्यायिक सेवा का गठन होना चाहिए। ये मांग लगातार देश में होती है। इसी तरह से नेशनल जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरपोरेशन की स्थापना किया गया है। एक हाल में ही जो माननीय सर्वोच्च न्यायालय में फास्टर एक सिस्टम लॉन्च किया गया है, ये एक ऑनलाइन सिस्टम है। इसका पूरा नाम है fast and secure transmission of electronic record. जैसे मान लीजिए कोई अपराधी मान लीजिए पकड़ा गया बिहार में या कहीं और पकड़ा गया, तो उसका जो भी रिकॉर्ड है वो माननीय सर्वोच्च न्यायालय फास्टर ऐप के माध्यम से वो लोग देख लेंगे कि इस पे क्या-क्या, कहाँ कहाँ इन्होंने क्या-क्या अपराध किया। तो उस अपराधी का सारा रिकॉर्ड माननीय सर्वोच्च न्यायालय के पटल पे होगा और वहीं पे नेट खोल करके वो लोग पूरा पूरा डिटेल चेक कर लेंगे। इसके अलावा एक सुपेस पोर्टल भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय में लॉन्च किया गया है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित पोर्टल है। तो ये कई सारा व्यवस्था किया गया है माननीय सर्वोच्च न्यायालय में, जो न्यायिक रिफॉर्म्स का पार्ट है, जुडिशियल रिफॉर्म्स का पार्ट है। समय मिलेगा तो मैं इस पर सेपरेट रूप से अलग से वीडियो बना करके डिस्कस कर दूंगा।
अब शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं, इन्होंने भारत के साथ शांतिपूर्ण संबंधों की इच्छा जाहिर किया। जब आप इंडिया पाकिस्तान रिलेशन के बारे में पढ़ते हैं तो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन में लगातार भारत कहता है, भारत सरकार का स्टेटमेंट आप देखिएगा, विदेश मंत्रालय का स्टेटमेंट देखिएगा कि भारत और पाकिस्तान दोनों के बीच में शिमला एग्रीमेंट 1972 1972 और लाहौर डिक्लेरेशन 1999, इसी के रोशनी में दोनों के बीच में वार्ता होनी चाहिए। यानी हमारे और पाकिस्तान के बीच में जो भी डिस्प्यूट है उसका रिजोल्यूशन होगा लाहौर डिक्लेरेशन 1972 और सॉरी लाहौर डिक्लेरेशन 1999 और शिमला डिक्लेरेशन 1972 के माध्यम से होगा। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बाकी मैं सेपरेट वीडियो बना करके इंडिया पाकिस्तान रिलेशन पे डिस्कस कर दूंगा। India China, India US relation पे मैंने ऑलरेडी डिस्कस पहले भी किया है। अब देखिए ये जो न्यूज़ है, ये न्यूज़ बेसिकली संबंधित है जो हमारे आईटी प्रोफेशनल है उसकी वीज़ा में जो देरी होती है उससे संबंधित। इंडिया यूएसए रिलेशन पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, वो देखिएगा आप, उसमें मैंने चर्चा किया था कि भारत और अमेरिका के बीच में जो चुनौती है उस चुनौती में एक चुनौती है एच वन बी वीज़ा। यहाँ पे चर्चा किया गया है एच वन बी वीज़ा के बारे में। एच वन बी वीज़ा को लेकर के लगातार भारत कहता है कि इसमें भारत को ढील देने का प्रयास कीजिए, भारत के लिए विशेष व्यवस्था कीजिए, राइट। तो उस रूप में इसको आप लोग देख सकते हैं। यहाँ से भी बेसिक इंपॉर्टेंट है इंडिया यूएसए रिलेशन और एच वन बी वीज़ा का इशू बेसिकली इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी इस पॉइंट पे ऑलरेडी हमने डिस्कस किया पिच ब्लैंक 2022 एक्सरसाइज वायुसेना का एक्सरसाइज है जो ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा, जिसमें भारतीय सेना भी गई है वहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए, इंडियन एयरफोर्स भी गई है। किसानों को 2500 प्रति एकड़ देने के लिए दबाव बनाएगी पंजाब सरकार। देखिए ये टॉपिक जो है ये अपने आप में यूपीएससी पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बीपीएससी पर्सपेक्टिव से तो नहीं कहूँगा, लेकिन यूपीएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये टॉपिक है दिल्ली वायु प्रदूषण। दिल्ली में बेसिकली अगर आप देखिएगा तो सितंबर से लेकर के मार्च तक एक्सट्रीम एयर पोल्यूशन होता है दिल्ली में। और दिल्ली का एयर पोल्यूशन का एक बहुत बड़ा कारण है पराली जलाना। पंजाब में जो किसान होते हैं वो पराली जलाते हैं और वो पराली जलाते हैं तो उसका धुआं दिल्ली आता है। इसी तरह से दिल्ली में जो किसान हैं, दिल्ली में भी कई सारा किसान हैं, उत्तर प्रदेश में जो किसान है वो भी पराली जलाते हैं, तो इन सब का धुआं बेसिकली दिल्ली आता है और दिल्ली गैस चैम्बर के रूप में तब्दील हो जाता है लगभग अक्टूबर नवंबर के आसपास। लगभग चार पाँच महीने दिल्ली में काफ़ी एयर पोल्यूशन होता है। उस एयर पोल्यूशन के समाधान क्या किया जाए, और उस एयर पोल्यूशन का समाधान बेसिकली यह है कि पराली को किस तरह से हम जलाने से रोकें। देखिए मेरे पास डाटा है, कि दिल्ली एयर पोल्यूशन का छियालीस प्रतिशत जो कारण है वो कारण है पराली जलाना, और उस पराली को जलाने से रोकने के लिए आवश्यकता है कि जो किसान पराली जलाते हैं उसको मुआवजा दें, और वो मुआवजा पच्चीस सौ रुपये प्रति एकड़ होना चाहिए, जिसमें पंजाब सरकार का कहना है कि वो पाँच सौ रुपये प्रति एकड़ वो देगी, दिल्ली सरकार पाँच सौ रुपये प्रति एकड़ देगी, और रिमेनिंग जो है पंद्रह सौ रुपये प्रति एकड़ वो केंद्र सरकार इसका भुगतान करें। तो इसके लिए पंजाब सरकार केंद्र सरकार पे दबाव बनाने का प्रयास कर रही है। अब देखिए, मैं ये डिस्कस क्यों क्यों कर रहा हूँ, इसको आप लोग पढ़िएगा। मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि इस न्यूज़ का बैकग्राउंड क्या है। इस न्यूज़ का बैकग्राउंड है एयर पोल्यूशन, इस न्यूज़ का बैकग्राउंड है दिल्ली एयर पोल्यूशन। इस न्यूज़ का बैकग्राउंड है कि अगर आप ये न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो आपको दिल्ली एयर पोल्यूशन के बारे में पता होना चाहिए, या नॉर्मली भी एयर पोल्यूशन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि एयर पोल्यूशन क्या है, एयर पोल्यूशन को लेकर के डब्ल्यू एच ओ ने क्या-क्या रिपोर्ट दिया है, एयर पोल्यूशन से देश में कितनी मौतें होती है, एयर पोल्यूशन के समाधान के लिए सरकार ने अभी तक क्या किया है, वायु प्रदूषण को नियंत्रण किस तरह से किया जा सकता है। ये सारा पर्सपेक्टिव यहाँ के इस न्यूज़ को पढ़िएगा तो इससे जुड़ा हुआ है और उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। ओम बिरला के नेतृत्व में संसदीय मंत्रिमंडल के सम्मेलन में शामिल होंगे। राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन बेसिकली कनाडा में आयोजित हो रहा है। राष्ट्रमंडलीय देश जो है, राष्ट्रमंडल के जितने भी देश है उसका संसदीय सम्मेलन कनाडा में आयोजित हो रहा है और इस आयोजन को लीड करेंगे ओम बिरला जी, राइट। तो ये क्वेश्चन पीटी में पूछा जा सकता है। छियासठवें सॉरी पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हो रहा है? तो इसका आयोजन बेसिकली कनाडा में हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे पेपर में दिव्यांग के बारे में दिया हुआ है, तो दिव्यांग सामाजिक कल्याण मंत्रालय के तहत आता है। दिव्यांग के बारे में केंद्र सरकार ने अभी तक कौन कौन सी नीति लाई है, क्या क्या स्टेप उठाए हैं, क्या क्या कार्यक्रम तय किया है, इसके बारे में आप लोग डिटेल से पढ़ लीजिएगा। ये सब पॉलिटिकल न्यूज़ है, इस न्यूज़ को आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। 142 वर्ष में छठा सबसे गर्म इस बार रहा है जुलाई माह। देखिए जब ये न्यूज़ है, इस न्यूज़ को कैसे आप लोग जोड़ सकते हैं? इस न्यूज़ को क्लाइमेट चेंज से आप लोग जोड़िए। क्लाइमेट चेंज के कारण ही हम लोग देख रहे हैं कि गर्मी लगातार बढ़ रही है, हीट वेव का कंडीशन हो रहा है, यूरोप के नदी में पानी सूख रहा है, कैलिफोर्निया के जंगल में आग लग रहा है, ऑस्ट्रेलिया के जंगल में आग लग रहा है। जंगल में आग लगने की घटना पे अलग से क्वेश्चन पूछा गया है मेंस में, लेकिन ये सारी की सारी घटना जो है बेसिकली आप जोड़ सकते हैं क्लाइमेट चेंज से। क्लाइमेट चेंज के कारण ही ये सारी की सारी घटनाएं हो रही हैं।
खुद के साथ भारत की मुश्किलें बढ़ाता श्रीलंका, इसको आप लोग पढ़िएगा, मैं डिटेल से डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन देखिए है क्या, थोड़ा सा मैं चर्चा कर देता हूँ बेसिक कॉन्सेप्ट पे। चीन की एक जासूसी जहाज है युआन वांग फाइव इसका नाम है। ये श्रीलंका के हम्बनटोटा बंदरगाह पे रुका। भारत ने आपत्ति दर्ज किया था कि इस, चूंकि ये जासूसी जहाज है इसलिए इसको वहां पे रोका नहीं जाए, लेकिन आपको याद होगा कि श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह चीन को श्रीलंका ने निन्यानवे साल के लिए लीज पे दे दिया, क्योंकि चीन ने जो कर्ज दिया था श्रीलंका को वो कर्ज श्रीलंका चुका नहीं पाया। बदले में श्रीलंका को निन्यानवे साल के लिए अपना महत्वपूर्ण स्ट्रेटेजिक बंदरगाह चीन को लीज पे देना पड़ा, राइट। तो ये जो है युआन वांग फाइव, ये जासूसी जहाज वहां पे रुका, भारत ने सख्त आपत्ति दर्ज किया लेकिन बावजूद ये रुका। अब ये जो जासूसी जहाज है ये 750 किलोमीटर जो क्षेत्र है वो उसको ट्रैक कर सकता है कि वहाँ पे कौन सा विमान उड़ रहा है, वहाँ पे कौन सा जहाज रखा हुआ है, ये सारी की सारी चीज़ को वहाँ से बैठे बैठे वो ट्रैक कर सकता है। तो अगर इसको रेंज को भारत को देखिएगा तो जहाँ पे ये रुका हुआ वहाँ से उड़ीसा के चांदी, चांदीपुर जो हमारा इम्पोर्टेंट डीआरडीओ का लोकेशन है वहाँ तक के मिसाइल वगैरह को, वहाँ तक के डिवाइस वगैरह को ये ट्रैक कर सकता है। तो इसलिए भारत लगातार प्रयास कर रहा था कि ये वहाँ पे ना रुके, ये जो जासूसी जहाज़ है वो श्रीलंका में ना रुके, इसके लिए लगातार भारत प्रयास कर रहा था, बावजूद ये वहाँ पे रुका हुआ। बाकी इसको आप लोग पढ़िएगा। दूरदर्शी सोच वाले राजीव गांधी, देखिए राजीव गांधी के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे दो तीन पॉइंट मैं चर्चा करूंगा जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो मुझे भी नहीं पता था। बीपीएससी में एक बार क्वेश्चन आया था कि पहली बार स्थानीय स्वशासन के लिए किस संविधान संशोधन में प्रयास किया गया था, मुझे नहीं पता था। तो ये प्रयास बेसिकली राजीव गांधी जी के द्वारा ही चौंसठवां संविधान संशोधन 1989 में किया गया था। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पहली बार स्थानीय स्वशासन के लिए प्रयास चौंसठवें संविधान संशोधन 1989 में किया गया था और एग्जैक्टली इसी पॉइंट पे बीपीएससी पीटी में क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये बेसिकली राजीव गांधी जी की देन है। इसके अलावा आप देखिएगा कि दल बदल कानून जो है, जो आज इतना चर्चा में रह रहा है, इस दल बदल कानून और दसवीं अनुसूची को जो संविधान में जोड़ा गया है ये राजीव गांधी जी की ही देन है। इसके अलावा जो मतदान की उम्र है, मतदाता की जो उम्र है पहले मिनिमम 21 वर्ष था, अब इसको घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया है। ये भी राजीव गांधी जी की ही देन है। तो ये सब कई सारा राजीव गांधी जी की देन है। इसके अलावा जो हम लोग कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं, इस कंप्यूटर को भारत में लाने के लिए राजीव गांधी जी को काफ़ी जद्दोजहद करना पड़ा था। कई सारे लोगों का ये मानना था उस समय में कि कंप्यूटर अगर भारत में आ गया तो वो लोगों को रिप्लेस कर देगा, लोगों की नौकरी चली जाएगी, हज़ारों लाखों लोगों की नौकरी चली जाएगी। इसलिए लोग नहीं चाहते थे कि कंप्यूटर भारत में आए और लोगों के विरोध के बावजूद स्वर्गीय राजीव गांधी जी के द्वारा कंप्यूटर को भारत में लाया गया था। तो ये सब राजीव गांधी जी की ही देन है। अक्षय ऊर्जा दिवस आज है। प्रत्येक वर्ष 20 अगस्त को अक्षय ऊर्जा दिवस मनाया जाता है, उसी से संबंधित यहाँ पे है। और यहाँ पे कुछ, यहाँ पे ये जो इम्पोर्टेंट डाटा है, ये डाटा इम्पोर्टेंट है। इस डाटा को आप लोग पढ़िएगा, मज़ा आएगा इस डाटा को पढ़ के कि अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में भारत कितना तरक्की कर रहा है, विश्व कितना तरक्की कर रहा है। देखिए, कोयला का सोर्सेस लिमिटेड है, अक्षय ऊर्जा का सोर्सेस अनलिमिटेड है, इसलिए इसे अक्षय कहा जाता है। सूरज की रोशनी कभी समाप्त नहीं होगी, लेकिन कोयला समाप्त हो जाएगा। तो हमारी जो डिपेंडेंसी कोयला पे है, आज भी हम 70 टू 80 परसेंट बिजली उत्पादन कोयला से करते हैं। इसको घटा करके हम सारा का सारा बिजली उत्पादन हम करें अक्षय ऊर्जा से, सूरज की रोशनी से बिजली उत्पादन करें। तो इसके लिए लगातार सरकार प्रयास कर रही है। मेंस पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये टॉपिक भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है कि चुनावी घोषणा पत्र के लागू होने का सवाल, और इसके बैकग्राउंड को देखिएगा तो इलेक्शन रिफॉर्म्स अपने आप में इंपॉर्टेंट है। अब मैं चर्चा डिटेल से नहीं कर रहा हूँ, जब मेंस के लिए मैं चर्चा करूँगा, यहाँ पे सेपरेट वीडियो मेंस के लिए बनाऊंगा तो मैं इस सब पे चर्चा डिटेल से कर दूंगा। लेकिन जब आप इलेक्शन रिफॉर्म्स की बात करते हैं तब आपको तारकुंडे समिति 1974-5 में बनी थी, दिनेश गोस्वामी समिति बनी थी 1990 में, बोहरा समिति 1993 में बना था, इंद्रजीत गुप्ता समिति 1998 में बना था, विधि आयोग की 117वीं रिपोर्ट है, एम वेंकट चलिया समिति 2002 में बना था। ये संविधान समीक्षा समिति बनी है। लक्ष्मीकांत की अगर बुक होगा तो उसके पीछे में आपको दिया होगा संविधान समीक्षा समिति के बारे में, उसके बारे में डिटेल से आप लोग पढ़ लीजिएगा। एमपी शाह समिति बनी थी, तनख्वाह समिति 2010 में बना था। ये सारा का सारा समिति इंपॉर्टेंट है और ये सारा का सारी समिति ने इलेक्शन रिफॉर्म्स पे चर्चा किया है और उसी इलेक्शन रिफॉर्म्स का पार्ट है चुनावी घोषणा पत्र। ये जो चुनावी घोषणा पत्र होता है उस घोषणा पत्र को किस तरह से लागू किया जाए या चुनावी घोषणा पत्र को अनिवार्य कैसे किया जाए, राइट।
तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये आप लोग देखिएगा। मैं इतना समिति का इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि जब आप इलेक्शन रिफॉर्म्स पे आप नोट्स बना रहे हैं तो इन समिति के बारे में आपको बेसिक पॉइंट पता होना चाहिए कि आखिर दिनेश गोस्वामी समिति ने क्या कहा है, बोहरा समिति ने क्या कहा, या तनखा समिति ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अपनी टिप्पणी में क्या इलेक्शन रिफॉर्म्स को लेकर के कुछ चर्चाएं की है, तो वो सब आपको पता होना चाहिए। देखिए ये मुफ्त रेवड़ियाँ अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज के समय में काफ़ी चर्चा में है, लेकिन ये आर्टिकल लिखे हैं बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता, तो इसलिए आप उसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि निश्चित तौर पे ये सरकार का पक्ष में, केंद्र सरकार के पक्ष में लिखे होंगे और विरोध, विरोधी के विपक्ष में लिखे होंगे। तो बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता लिखे हैं, इसलिए इसको आप लोग इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादातर पॉलिटिकल बातें होंगी और पॉलिटिकल बातें आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन रेवड़ी प्रथा जो है, रेवड़ी प्रचलन, ये अपने आप में एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। भारतीय खिलौने से खेल रहे विदेशी बच्चे, देखिए खिलौना को लेकर के मैं इस खिलौना पे मेरी भी नज़र रहती है। अ, 2019 में सरकार खिलौना को लेकर के सजग हुई थी और 2019 में सरकार ने कई ऐसे स्टेप उठाए थे। देखिए 2019 से पहले अगर आप देखिएगा तो भारत में 85% खिलौना का भारत आयात करता था। 90% खिलौना जो भारत, जितना खिलौना भारत आयात करता था उसका 90% अकेले चीन से आयात होता था। भारत के खिलौने का कारोबार 1.75 अरब डॉलर था उस समय में। 2023 में ये 3.3 अरब डॉलर हो जाएगा। विश्व के खिलौने का व्यापार 90 अरब डॉलर है, बहुत बड़ा व्यापार है विश्व के खिलौने का व्यापार। बच्चा जो खिलौना खेलता है अपने आप में विश्व में बहुत बड़ा इसका व्यापार होता है। यानी इसको अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट कीजिएगा तो 6.6 लाख करोड़ का ये विश्व में व्यापार होता है। तो इसलिए सरकार ने काफ़ी प्रयास किया था उस समय में। सरकार ने कर्नाटका के कोप्पल टॉय क्लस्टर की घोषणा किया था, कोप्पल टॉय क्लस्टर खोला था सरकार ने। पीटी में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि भारत सरकार ने किस जगह टॉय क्लस्टर खोला था, तो ये कर्नाटका के कोप्पल में खोला था, 5000 करोड़ रुपए निवेश करके। इसके साथ ही सरकार ने चीनी खिलौने पे पाबंदी के लिए 200% टैरिफ लगा दिया था और उसका इम्पैक्ट आप देखिए आज कि 2019 से लेकर के अभी तक पिछले तीन साल में महज आयात, खिलौने के जितना आयात होता था वो 70% कम हुआ है और निर्यात 60% बढ़ा है। अपने आप में खिलौना मार्केट के लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अगर इंडियन करेंसी में भी देखिएगा तो जो खिलौना हम 2018-19 में 37 करोड़ डॉलर का खिलौना मंगाते थे, 2021-22 में 11 करोड़ डॉलर ये रह गया है और निर्यात जो 20 करोड़ डॉलर करते थे अब हम 32 करोड़ डॉलर का निर्यात करते हैं। तो निश्चित तौर पे ये सकारात्मक कदम है खिलौना इंडस्ट्रीज के लिए।
इसको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसका भी बेसिक पॉइंट है कि इस न्यूज़ को अगर आप पढ़ रहे हैं तो दो पॉइंट है इन्वेस्टमेंट को लेकर के, निवेशक को लेकर के। एक होता है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और एक होता है foreign direct investment. Foreign portfolio investment क्या होता है? बेसिकली जो शेयर मार्केट वगैरह में होता है, जैसे मान लीजिए कोई निवेशक है जो अमेरिका में बैठा हुआ है, इंडियन शेयर के द्वारा निवेश कर रहा है, तो उसे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कहेंगे। लेकिन एफडीआई क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होता है कि आप वहाँ पे जा करके, अगर मान लीजिए अमेरिका का निवेशक है, इंडिया आकर के इंडियन करेंसी में कंपनी में निवेश करता है, तो उसे कहा गया foreign direct investment. Foreign direct investment को आप जल्दी निकाल नहीं सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई अमेरिकन कंपनी इंडिया में इन्वेस्ट किया तो डायरेक्ट जल्दी वो निकाल नहीं सकता, पैसा निकालने में उसे समय लगेगा। किसी कंपनी में स्टेक परचेज कर लिया है तो इमीडिएटली उससे वो बाहर निकल नहीं सकता, टाइम लगता है। इसलिए सरकार तरजीह देती है कि अधिक से अधिक एफडीआई इन्वेस्टमेंट हो। लेकिन फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में क्या है कि आपने शेयर आज बेचा, इमीडिएटली आपको पैसा आ गया। तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट खतरनाक होता है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट नहीं होना चाहिए, सरकार इससे बचने का प्रयास करती है। अब ये दोनों को भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, ये डिटेल टॉपिक है, मैं बाद में चर्चा कर दूंगा, समय कम है। देखिए ये जो टॉपिक है ये अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक के बैकग्राउंड में है रूस यूक्रेन युद्ध। रूस यूक्रेन युद्ध पे मैंने सेपरेट वीडियो बनाया था, आप लोग जाकर के देख लीजिएगा। दोहा डिक्लेरेशन आप उतना चर्चा में नहीं रहा। दोहा डिक्लेरेशन बेसिकली था, क्या था कि तालिबान और अमेरिका के बीच में एक डिक्लेरेशन हुआ था जो कतर की राजधानी दोहा में हुआ था, लेकिन अब वो उतना चर्चा में नहीं रहा था, तो अब आप इसको स्किप कर सकते हैं। लेकिन जानना चाहिए कि दोहा डिक्लेरेशन किसके बीच में हुआ था, तालिबान और अमेरिका के बीच में हुआ था। चलिए दोस्तों, इतना ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। मैं कोशिश किया कि आपको बताने की किस तरह से दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़ना चाहिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.